नमस्कार एक बार पनो हाजिर हो मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपनी चेनल गो ब्लोक्स पे दोस्तों मैं हूँ भासकरानन डोभाल और आप देख रहे हैं हस्त रेखा का ये अंक शमुद्र सास्तर का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चेनल गो ब्लोक्स एक बहुत सुन्दर सी हतीली हमारी शामनी है आपकी हतीली का जो आकार है आयताकार किसम का है निश्चित तोर पे एनलेटिकल स्वभाव आपका है एक दार्सनिक किसम का व्यक्तित्व है और एक सकारात्मक सोच को जन्म देती हुई हतीली यहाँ पे दिखाई दीरी है एक चीज देखेगा आपकी जो उंगलिया हैं जिनके इनकी तीसरे जो पोर हुए हैं उनमें बहुत बड़े बड़े छिद्र दिखाई दे रहे हैं यह बहुत ज़्यादा नगेटिब होता है यह अच्छे नहीं माने जाते हैं ऐसे बिक्ति के पास अगर करोणों रुपे भी आजाए हतीली में पैसा नहीं बच पाता है अपनी जितना आया उतना समाया चाहे लाख आये चाहे एक रुपे आये चाहे करोण रुपे आये जितना आता है उतना समा जाता है एक भी पैसा ऐसे लोगों के पल्ले नहीं रहता ह और ये जीवन भर दिखाई दे रहा है ऐसी चीत आपकी हतीली में पैसा बचना नामुमकिन है रियल तो ये है लेकिन थोड़ा सा गुंजाईस कहां पर आ रही है यहां पर आपका अंगोठा इस प्रकार से दिखाई दे रहा है और आपकी जो तरजनी जिसको अनामिका कहते है अनामिका उंगली और जो ये सबसी छूटी उंगली है लिटिल फिंगर इसके बीच में छिद्र कम है इसका आकार कम है छिद्र तो है खर्चिला स्वभाव तो रहेगा लेकिन जीवनकाल के 56 वर्स से आप सेविंग बहुत अच्छे रूप में करने भी बैठ जाएंगे पै अच्छा समय आएगा ये भी आपकी हतीली बता रही है लेकिन 56 वर्स से पहले तक खर्चिला स्वभाव परोपर बना रहेगा अब इसका एक उपाय है देखेगा कहीं न कहीं आपको एक काम करना है आपके घर में जिस ब्यक्ति के पास बरगत हो चाहे आपकी मा हो चाहे आपके हाथ में पैसा दिया करें और उनको बचाने के लिए कुछ पैसा कहा करें तब जाके जिवन में पैसा का सब्सक्राइब कर पाएंगे आपके हाथ में पैसा बचना नामुम्मुकिन है चाहे करोड आए चाहे अरब आए लेकिन जितना आया उतना समाया इस परकार से जो है चीजें इस पश्ट रूप में आपकी हतेली बता रही हैं, बाकि आप किसी को जनम कुंडली दिखाए तो वो अगर बताए कि बच जाता है तो वो बाता लग है, लेकिन 56 वर्स से पहले यहाँ पे आया और गया का मामला है, हाँ लेकिन कमी नहीं रहेगी, पैसों के माम में प्रेशान होने वाली चीज नहीं रहेगी, जीवन सुचारू रूप से चलता जाएगा, बहुत बड़ी अडचन नहीं दिखाए दे रही है, किसी के आगे हाथ फैलाने वाली बात नहीं रहेगी, प्रतिष्टा पे सवाल नहीं आएगा, प्रतिष्टा भी अच्छी र लेकिन फिर भी हलके मातरा में खर्चेला सुबाओ तो भी रहेगा, लेकिन इतने जादा रोक में नहीं रहेगा, ये आपकी हतेली यहाँ पे बता रही है, अब दूसरी बात देखो, लेकिन एक अच्छी चीज भी है, क्या अच्छी चीज है, आपका जो ये मन का कारक है, चंद्रमा इसको कहते हैं, जलतत्व का मालिक है ये, हमारी जीवन को सतर प्रसेंट बदलने की छंता रखता है, इसमें सांदार रोप में आप देखेंगे, एक चतुस्कून बना हुआ है, वर्ग का चेन जिसको कहते हैं, और किस पे बना है, चंद्रमा रोत पे बना है, कलपना सक्ति को बहुत ज़्यादा बढ़ा रहा है, आपकी कलपना सक्ति बहुत ज़्यादा है, दयालो है, गंबीर है, लेकिन किसी भी परस्तिति में धैरनक होने वाले ब्यक्ति हैं, आपका चंद्रमा बता रहा है, कि कलपना सक्ति बहुत ज़्यादा है, आपकी सोचने क कि सकती बहुत तीब्र है कलपना आप बहुत ज़्यादा कर सकते हैं दयालों है कुरूरता नहीं है निश्ठूरता नहीं है खडूसपन नहीं है बदला लेने की परब्रति नहीं है लेकिन गंभीर है हां किसी भी प्रस्तिति में धहरे नखोने वाले ब्यक्ति हैं ये खासियत है आपकी हतीली आपके बारे में बता रही है कि ऐसे खासियोतों वाला भ्यक्ति है दूसरी बात आपके दोनों मंगल यहां पर अगर देखेंगे तो कहीं न कहीं जो है बलिष्ट है प्राकरम बहुत अच्छा है एनरजेटिक स्वभाव है आपका जीवन में कितनी भी परेश आजाए समस्यायों में आजाए अपने आपको हार नहीं मानेंगे लगाता लगने लगे रहने वाला बिक्तित्व आपका है जूजते रहने वाला बिक्तित्व है नीचर भी आपका बहुत अलबेला है दूसरों की सेवा करने में भी तत्परता आपके अंदर है दूसरों के साथ खड़े होने वाले बिक्तियों वैसे एक है आप और दूसरों की मदद करने वाले बिक्ति भी है हाँ अपने कामों में भी मुस्तेदी से लगे रहते हैं ऐसी परवुड़ते भी आपके अंदर यहां पे दिखाई दे रहे हैं अगर यह किसी परकार के तिल नुमा है यह दोनों तो बाद बिबाद से आपको बचके रहना है जीवन में बाद बिबाद से बचके रहना है चाए वो भूमी समंदी हो चाए वो कार्य समंदी हो चाए किसी और चीज के समंदी हो गुस्से पे भी दियत रखें बाद बिवात से बचे रहें ऐसे में मानसिक तनाव की इस्तिति बढ़ सकती है ऐसे में कोल्ट कचरे का मामला भी बन सकता है इसकी संभावना भी है हाँ हनुमान जी की पूजा अगर करें आप बिदी मैं दे दूँगा तो इन चीजों के संभावना बहुत कम हो जाएंगी जीरो परसेंट हो जाएंगी और ये गलत फल नहीं देगा यहाँ पे अगर एक चीज और देखते हैं आपकी हतेली में अच्छी चीजों को भी देखेंगे वैसी चीजों को भी देखेंगे यहाँ पर देखेंगे अंगोठा आपका इस तरों से आता हुआ दिखाई दे रहा है इसमें हड़ी दिख रही है यह जीवनकाल में संगर्ष को दिखाता है धनहानी को दिखाता है जादतर मामलों में ऐसे जो जातक या जातिकाएं होती हैं उनको ब्यावसाई बड़ा सोच समझकर करना चाहिए यह ब्यावसाई में नुकसान को दिखाता है अगर बहुत जरूरी हूँ ब्यावसाई करते भी हैं तो पार्टनर्शिप से बचना चाहिए और एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि खूब मेहनत के बाद कड़ी मेहनत के बाद ऐसे लोगों के पास धन आता है और खासकर जीवन में धन कमाने की या बचारी की जो इस्तिती बनती हो थोड़ी सी लेट बनती है हाँ 42 वर्ष की आयू से चीजें ठीक होने बैट जाती है और 56 वर्ष की आयू के बाद बहुत अच्छा समय ऐसे लोगों का कहलाता है और यही आपकी हतीली में भी दिखाई दे रहा है एक चीज और आपका पहले पोर्व से सेकंड पोर्व ज्यादा लंबा है तरक सक्ति बहुत अच्छी रहेगी लोजिकल तरीके से तरक देने के सक्ति बहुत अच्छी है लेकिन जल्द बाजे से बचना होगा जल्द बाजे में किया उहा कार्या लिया गया निरणय नुक्सान दायक होगा और जैसे जैसे उम्र बटेगी पीठ का दर्द है गोटने का दर्द है कमर की प्रोब्लम है इसकी संभावना को भी ये जन्म देगा योगा इत्यादी प्रणायाम इत्यादी जरूर करते रहें तो इन चीजों की होने की संभावना नहीं रहेगी तो इन दो तीन चीजों का उपर आप जो है थोड़ा ध्यान दीजेगा अब थोड़ा एक चीज और देखते हैं यहाँ पे आप देखेंगे कि ये उंगली आपकी सीधी खड़ी है निश्चित रोप से लीडर्शिप की क्वालिटी बहुत सुनर है अच्छी है ये उंगली कहीं न कहीं जुकती हुई दिखाई दीरी है सूरे परवत की उंगली की तरह किसी चीज में भी सफल होने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत बहुत ज़्यादा परिसरम करना पड़ेगा तब जाके चीजों में आपको सफलता मिलेगी कई बार दोड़ा धूपी का काम भी ऐसे में रह सकता है इस बात के और ये संकेत कर रहा है हाँ सूर्य की उंगली भी पूरी तरह से जुकी हुई है मिडिली फिंगर की तरह आपके अंदर कुछ इक्छाएं परबल रूप में हमेशा बनी रहेगी यस पाने की इक्छा, नेम भेम पाने की इक्छा अपने कारियों में बहुत ज़्यादा बिस्तार पाने की इक्छा परबल रूप से रहेगी ये भी सूर्य यहां पे कहता हुआ दिखाई दे रहा है बरतमान में देखें तो जो ब्रिस्पती की उंगली है और सूर्य की उंगली दोनों बराबर है दोनों में डिल फिंगर से चोटी है धन और यस की भूक आपके अंदर है पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और मातर जीवन का लच्छवी इस समय यही दिखाई दे रहा है यहां पे अगर हम एक चीज और देखते हैं तो यह उंगली भी कहीं न कहीं जुकती उही दिखाई दे रही है आपकी जो है रिंग फिंगर के तरफ धन का माने की ललक बहुत ज़ादा रहेगी बहुत अच्छी रहेगी और इसका फाइदा भी मिलेगा यहां पे यह इसके पहले पौरवे तक लगभग नहीं पहुँच पा रही है हलकी पहुँच रही है और वैसे नहीं भी पहुँच रही है दो चीजें देगी एक तो ऐसा ब्यक्ति ब्यापार के छितर में रहता है या नोकरी कर रहा होता है चाए प्रैबिट करे चाए सरकारी करे लेकिन कहीं न कहीं जो है अच्छी पोजिशन पे रहता है लेकिन धन के मैनेजमेंट में धन के प्रबंदन में यह कमी को दिखाता है वैसे communication skills बहुत सुन्दर रहेगी इस बात के और ये संकेत कर रहा है आपकी हिर्दे की लकीर इस तरों से जाती हुई सीधा आच्यार ब्रिस्पति की तरब देख रही है ये अत्यंत सरेष्ट है केवल अपने स्वार्थ या परिवार के स्वार्थ के लिए नहीं सोचेंगे बल्कि सब के लिए सोचने वाला ब्रिक्तित्व आपका है जादा से जादा नौलेज अरजन करने वाला ब्रिक्तित्व आपका है बुद्धि मता से काम करते हैं तेजुस्वी हैं प्रेम केवल दिखावे के लिए नहीं करते हैं बलकि जिसको भी प्रेम करते हैं हिर्दई से प्रेम करते हैं जो आपका थोड़ा भी साथ निभाता है या आपके मन को जो भागया आप उसका साथ अंततक निभाती है लेकिन स्वाबिमानी भी है और स्वाबिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है उसमें पून तो विस्वासी है और विस्वास किया जा सकता है ऐसा बिक्तित्व है निर्मल हिर्दय का बिक्तित्व है आपको देखेगा आपको अपने कारियों में बिस्तार तभी मिल पाएगा फैलाव तभी मिल पाएगा उसमें नाम और यस तभी मिल पाएगा इस्तिति तभी मजबूत हो पाएगी जब आपका सुर्य पूर्ण रोप से बिक्सित आउस्ता में आ जाएगा या उर्जा प्रवाइड कर पाएगा ये आपकी हतेली बता रही है यहाँ पे देखे मस्तिस्क रहेखा आपकी इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है क्रियेटिविटी बहुत अच्छी है आपके अंदर बौधिक अस्तर आपका बहुत उच्च किसम का है एक विबेक वान विक्तित्व है आपका अपने विबेक से हर समय कुछ न कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं जिवन का लिकेरे सुन्दर और भव्य योजनाई बनाते रहते हैं ये भी आपका दिखाई दे रहा है लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा जो है तिल भी दिखाई दे रहा है जो मानसिक तनाव को बढ़ा रहा है यहाँ पर अगर हम देखें जिवन की रेखा इस तरह से आते हुई दिखाई दे रही है किये तो कि तरफ जा रही है देखो मैंने जो प्रेक्टिकल रूप में देखा है वो ऐसी जीवन रेखा वाले बिक्ति मैने है अपने जन्म अस्तान से दूर तरक्य करते हुए देखते हैं जन्म अस्तान में बहुत ज़्यादा तरक्य नहीं कर पाते हैं और ये लोग सफल तो होते हैं लेकिन उसके पीछे संगर्स भी छुपा होता है और उतार चड़ाव भी ऐसे लोगों को ज़्यादा देखने पड़ते हैं और कई बार और इस्तिर्ता का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है वो आपकी जिवन में भी फिट बैठता है दूसरी बात है लेकिन कर्म ऐसे करते हैं कि एक दिव्य आत्मा की तरह एक सुन्दर संत की आत्मा की तरह इनको स्री हरी की चरणों में जगह मिलते हैं ये मोक्ष की प्राप्ति करते हैं निर्वान की प्राप्ति कर पाते हैं यहाँ पर एक इस तरह से आती हुई दिखाई दिखाई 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 हाँ यात्राओं का मौका मिलेगा सुखद मौका मिलेगा पैतरिक संपति हो तो उसका लाभवी मिलेगा और धीरे-धीरे छटी इंद्री भी कहीं न कहीं बिक्सित होती जाएगी कल क्या घटित होने वाला है ये भी आवास होने बैट जाएगा ये भी आपकी हतीली यहां पर पथाते हुई नजर आ रही है करियर और धन की रेखा एक-आ-एक जो है मस्तिस्क रेखा में समाहित हो रही है आगे नहीं बढ़ पारी है ये घलत है यह ऐसी इस्तिति है अगर करियर और धन की रेखा है संगर्स बना रहता है और जादतर ऐसे लोगों का जो डेप्लप्मेंट है जो प्रोग्रेस है बादित हो जाती है अपने मस्तिस्क से जल्दबाजी में या भावनाओं के बसीबूत होकर ऐसा बिक्ति निरणे ले ले लेता है और वो निरणे कहीं न कहीं गलत भी हो जाता है कारियों में अर्चन आना, कारियों में धोका मिलना, कारियों में बिलम्म होना, कारियों में ओ इस्तिर्ता रहना इस चीज को ये करियर और धन की रेखा बताती है, क्या करना चाहिए ऐसे लोगों को नियमित रूप से दिव्य योग ध्यान किरिया के साथ साथ महालक्षमी की पूजा करने चाहिए माला जाप करना चाहिए और जो इनका समय होता है वो समय कहीं न कहीं रातरी बारा बजे से पहले का होता है किसी भी समय एक टाइम बांध करके ये लोग महालक्षमी का एक मंतर होता है इस फटिक की माला से एक माला तीन महेने तक इनको जाप करना चाहिए उसकी एक बिद्धी होती है वो मैं लिख करके आपको दे दूँगा मंतर से जरूर करिएगा और साथ में दिव्य योग धियान के रिविजरूर करिएगा निश्चित रोप से उसका बहुत बड़ा लाब आपको प्राप्त होगा कहीं न कहीं करियर और धन के मामले में धीरे धीरे अस्ताइद प्वा आना इस्टेबिलिटी आने सुरू हो जाएगी यह आपकी हतेली यहाँ पे इस प्रकार की चीजों को बता रही है यहाँ पे एक दो चीजों की और चले यह मिडिल फिंगर है आपकी और मिडिल फिंगर के नीचे का हिस्सा यह है आपका सनी का परोथ यहाँ पे सनी बहुत जादा उठ गए है यहाँ पे बैठ गए है क्या मतलब होता है इसका जब ये इस परकार से उठते हैं तो बरतमान समय को दिखाते हैं जब तक ये इस परकार से अनबैलेंस रहेंगे बिना वजहे की चिंताएं बिक्ति को देंगे या कुछ ऐसी वजहें पैदा करें जिसके कारण विक्ति चिंता में बना रहे ओसे में विक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है या जीवन में सब कुछ होते हुई भी खुशियों में कमी आने बैठ जाती है जब इस परकार से ये बैठावा होता है ब्यक्ति इस्तेमाल होता है ब्यक्ति चीजों में धोका खाता है लोग अपने काम को निकाल लेते हैं और उसके बाद मना तो नहीं करते हैं लेकिन धोका दे देते हैं इस्तेमाल करके छोड़ देते हैं ये इस चीज को दिखाता है तो कहें न कहें सनी की उपासना जरूर करनी चाहिए अगर भग्या का पूरा साथ चाहिए तो सनी की उपासना जरूर करें उपासना में इस रूप में दोंगा कि आप कर भी सकें और उसका फायदा भी उठा सकें यहाँ पी यह रिंग फिंगर है इसके नीचे का जो ये बाग है ये सूरे का परूत है यहाँ पे देखेंगे आप कट-कटाओ की इस्तितिमन रखे है और सूरे प्रोपर तरीके से उर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है ये आपके बरतमान समय को बता रहा है चीजें तो लगबग चल ठीक रही है लेकिन जो वास्तों में आप प्रयास कर पा रहे हैं वो प्रयास पूरी तरों से सफल नहीं हो पा रहे हैं जो आप मेहनत कर रहे हैं जो आप परिसरम कर रहे हैं उस मेहनत और उस परिस्रम का पूरा स्रेव पूरा क्रेडिट आपको नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरों से चीजें उभर कर नहीं आ पा रही है। ऐसे में बेक्ति अगर ब्यापार की तरफ जाता है, तो ब्यापार में वो बिस्तार वो फैलाव नहीं मिल पाता है, जो उसको मिलना चाहिए। कामों में रुकावट आना, कामों में बिलंबता होना इस चीज को दिखाता है। इन चीजों में कमी है। इनकी चिंता आपको करने पड़ रही है। क्या करना चाहिए वास्तों में केवल सूर्य पूजा नहीं। सूर्य पूजा तो करें लेकिन टाइम नहीं है तो क्या। सूर्य किरिया अउस्यकरे हैं। इसके लिए सूर्य किरिया बहुत जरूरी होती है। यदि आप सूर्य किरिया परवपर तरीके से करते हैं, तो कुछी समय बाद आप देखेंगे कि आपकी जो सार्यक चक्र हैं, वो सूर्य के चक्रों के साथ ताल मेल में आने बैठ जाएंगे। इसका असर आपकी जीवन के तमाम आयामों पे पढ़ना बैठ जाएगा। जहां आपकी सार्यक सेहत बहुत अच्छी होने बैठ जाएगी, वहीं आपका मानसिक संत्रलन परफेक्ट हो जाएगा और आपका जीवन सहजिता से चलेगा। फिर आपको सार्यक स्वस्त्य है, जीवन की वास्त्विक खुसाली है, जीवन का उत्सा है, उर्जा है, इन चीजों की चिंता नहीं करने पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ रहेंगी, तो करने में कोई दिक्कत नहीं है, कर लीजेगा और इसका फाइदा उठाएगा, मैं ओडियो के माद्यम से इन चीजों को आपको दे दूँगा, अब यहाँ पे देखेगा, ये आपका अंगोठा है, इसके नेचे का जो ये भाग है, ये सुक्र का परोत है, ये सुक्राचारे जी है, ये दैतियों के गूरु है, और हमारी हतेली में बैठने वाली सेकिंड आचारे है, लिकिन भगवान संकर के ये सिस्यह हैं, कला है, सुंदर्य है, सुनर्ता है इन सब चीजों के लिए, और एक सुखद जीवन के लिए इसका हतेले में पुष्ट और सुन्दर होना जरूरी है आपके हतेले भी ये सुन्दर रोप में उबरे हुए दिख रहे हैं धनभाव में बैठे हुए हैं, तेजो में आउस्ता में हैं आपको भी ये तेजोस्वी बना रहे हैं अपने को मेंटेन डखना, अपने पर्सनल्टी पर ध्यान देना अपने को सज समर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहे ने वाली हैं बहुत एक सुक्सुदाओं के तरफ ज़्यादा अकरसन रहेगा, लगजरी लाइफ के परती नहीं चीजों के प्रति रुझान भी बना रहेगा इस चीज की और जो है ये बताता हुआ दिखाई दे रहा है और आने वाले समय में परिवार का भी सैयोग सपोर्ट मिलने वाला है हाँ इसमें बहुत सारी रेखाएं भी है और जब ये रेखाएं होती है तो ये बरतमान समय को बताता है बरतमान समय में मानसिक परेशानियों का कहीं न कहीं आपको सामना करना पड़ रहा है बहुत जादा मेहनत बहुत जादा प्रिसरम करने के बाद भी आपकी द्रिष्ट से देखें तो अभव की इस्तिति बनी हुई है और वास्तिविक सुक पाना थोड़ा कठिन हो रहा है चाए वो सारी रेख सुको हो चाए मानसिक सुको हो कठिन होता हुआ यहाँ पे दिखा का भाग है यह कही न कहीं सनी की तरब आती हुई दिखाई दे रहे हैं परिवार को लेके कुछ चिंताईं उबर सकती है थोड़ा सचीत रहे हैं मन कोई गटित होने वाला तरही है लेकिन थोड़ी सी चिंताईं जो है उबर सकती है हाँ आने वाले समय में निश्चित बुद्ध देखें बुद्ध आपका बहुत अच्छा है वानी की सकती बहुत अच्छी रहेगी और जो आपका ब्यापार चलना है निरंतर ने चाहे कैसी भी प्रिस्तित है इसी बुद्ध की उज्चित चलना है जो उच्वर्ग का ब्यक्तित्व आपका बना हुआ है ने जो प्रैसानी नहीं जहल रे हैं, यही बुद्ध है और जो आपकी प्रसनल्टी आपका बिक्तित वनिखर रहा हैने इसी बुद्ध के कारण है और हर प्रकार की जो प्रस्तिती हैं, उसको समझने की जो छमता है ने आपके अंदर, वो इसके कारण है जो कहीं कोई योजना बना कर चल रहे है इस बुद्ध के कारण यही बुद्ध है जो बर्तमान में आपका भरपूर तरों से साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है चंद्रमा के इस्तित देखें अंबैलेंस है सुकर के साथ मिलकर जो है मानसिक परेशाने को जन्म दे रहा है मन को गड़बड कर रहा है भावगता दे रहा है कभी कभी इमोशनली परेशान करता हुए यहां पर दिखाई दे रहा है कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहता है और कभी-कभी पेट की दिक्कतें भी आ सकती है इसकी और संभा होना जता रहा है थोड़ ध्यान लगे खान-पान का जो समय है उसमें समय बद्दत परीके से कलें और वो खाना नखाएं जो सरीर को जहर पैदा करें निन आने में दिक्कतों का सामना कन ना पड़ सकता है दिब्य योग-ध्यान के रिया जरूर करें बहुत अच्छा फ़ला आपको मिलेगा आपका अगर मणी-बंद देखें तो यहाँ पे जो है दोस्यूक्त है कुछ समय तक अभी कोई न कोई चिंता बनी रहेगी इस बात के और यह संकित कर रहा है देखा जाए तो मैंने आपकी हतीले का पूरा विश्लेशन करके आपको बता दिया है उपाई में बिदिवत तरीके से लिख करके और आडियो के मात्यम से आपके वट्सअप नम्मर पे परसनली भीज रहा हो उसको दिये गई हिसाब से करेगा विदिवत तरीके से करेगा निश्चित ही जादोई तरीके से जिवन में परिवर्तन जरूर आएगा इस वीडियो में इतना ही एक नई वीडियो के साथ पनो उपस्तित हुगा तब तक के लिए नमस्कार